आज बात करते हैं महेश्टर पे अमेरिका में डोनल्ड ट्रॉम्प के ओपर जो हमला हुआ और उसमें बाल-बाल बच गए इसे कहते हैं बाल-बचना के मतलब जिंदगी थी उनकी और वो बच गए और उसके बाद से काफी सारी चीजे निकल कर आई हैं तो महेश्टर हम आप बात करने का क्या मतला है प्किस्तान पर बात मत करो इस पर vap deriv लिकिन यह चीजें कैसे भार्त से जुड़ी हुई है वह आज हम आप से संबझेंगे तकि हमें हमले के दो रांघ जो इस तरह से अशकूना हुआ है हम्रावर चुका और डॉनल्ड ट्रम्प की जान पर जी और बहुत सारी इसमें थ्योरीज आ रही है कि जो वहाँ पर स्नाइपर से उन्होंने शूट क्यों नहीं किया उन्होंने जब देख लिया था और नीचे खड़े एक व्यक्ति ने अथॉर्टीज को चैताया था कि यहा लेकिन जो कड़वाहट इस समय डवलप हो रही थी दोनों फी ग्रूप के बीच में दोनों पूंदिल पार्टी जो हैं अमेरिका की मेजर पार्टी डिमोकर्टिक और जो कॉंसर्मियर पार्टी जो है रिपप्लिकन इन दोनों ही पार्टी में जो बिटरनेस थी वह बढ़ करना चाहते हैं और उनकी बहुत किरकिरी इस बात के लिए हुई थी कि उन्होंने सारा गड़्मट कर दिया था उनों कहीं उन्होंने उन्होंने अपनी कमला हरिस को और बता दिया तो इन बड़ा स्ट्रेंज था सारा कुछ और उसके बाद में काफी उनकी भद्भी बटी लेकिन ये जो घटना हुई है, इसको लेकर जो तरह तरह की थियोरी जा रही है, मैंने कुछ आप से चीजे शेयर भी की है कि किस तरह से उनको देखा गया है स्नाइपर को, जसने गोली मारी है 20 साल का नर्का और ये कहा जा रहा है कि वो बड़ा रिडिकलाइज था और एक एक इको सिस्टम बन गया है, इको सिस्टम तो बना है, जिसमें कड़वाहते इतनी बढ़ गई है, मगर मुझे एक और चीज लगती है यासमाजी, कि जब जो पुलिटिकल आपकी डिवीजिंस है, वो इतने कड़े और इतने बड़े हो जाए, in the sense कि आपको जो डिफरेंस है, दोनों पार्टी इसका वो, let's say, 60-40 का रह जाए, तो मान लिजिए कि एक पुलिटिकल पार्टी हारती भी है, क्यों पिछली बार आपको याद हो, इलेक्शन जब हारे थे, ट्रम्प, उस इलेक्शन की कोई बहुत value नहीं थी, in the sense कि बड़ा critically उसको देखा गया था, और ल रिलेड आई, कि पीछे जब हमारे इलेक्शन पर अमेरिका ने कुछ कंट्रोवर्सी खड़ी करने कोईश की, especially इलेक्शन से ठीक पहले अर्विन केज़िवाल वाले मामले को लेकर, आपको एक कमेंट इमाया दलाऊं, उस समय पर हमारे विदेश मंतरी ने कहा था, कि जिन लोगों के एलेक्शन के फैसले, उनको कोर्ट जाकर रहने पड़ते हों, उन्हें हमारी डिमोक्रसी पर सवाद नहीं उठाने चाहिए, तो मैं आपको यह लेकर आ रहा हूं कि धरसल होता कहा है, कि जब 40-45% का एक नेता, जो 40-45% का वोट बैंक लेकर जा रहा है, वो हार भ रहा है, तो उसको देख रहे हैं, तो जो कड़वाश रहे हैं, वो दोनों कैंप्स में पूरी पूर्जोर थी, दोनों ही तरफ, और उस सारे के सारे एको सिस्टम में यह लड़का पैदा होता है, अब यह कहना मेरे लिए बहा मुश्किल है, मैं तो बी आनिस्ट, अगर मैं जाती तोर पर अपना उपी नेंद हो, तो मुझे सीरिस्टी रहता है, कि यह सरफ एको सिस्टम की पैदावार नहीं हो सकता, क्योंकि अगर यह एको सिस्टम की पैदावार है, 20 साल का यह लड़का जिसने उन पर फायर किया है, तो आप ज़रा करपना कीजिए, कि जब एक स पाया जाता है, एक आदमी राइफल लेकर 130-440-400 गज की डिस्टेंस पे चट पर बैठा हुआ है, वस्ति ने। करotal auslaire ईवनो感 है आ statutory है थेसोर भुट ऑटार में च्रुट थेसोर उनका सा उल्हे बिल परोवन उल्बुट है अट एल्हे से फिलिइम उल्हे वे अफ इल्हे हैं प्रोव और पर इुल एर फोग है catching पुटा सा जान्स घर इनरlike रुट रंध cen युल्बु य데फली आपको क्या लगता है कि किसी भी दुनिया की दिमक्रसी में जब प्रिजिनेंट के लेवल का आदमी लेक्षर या स्पीच करने जा रहा हो या पबिक रैली करने जा रहा हो तो इतनी डिस्टेंस पर तो सिकुरिटी वाले खुद खड़े होते हैं कि वहां पर कोई नहीं होना चाहिए जिस चोटे से डाउन में मैं रहता हूं यहां पर हमारे प्राइमिंस से जब कभी आ जाते हैं या कहीं इस लेवल के लोग आते हैं डिक्नेटरी किलोमीटर के हिसाब से कम से कम एक किलोमीटर में सलक पर कोई गाड़ी नहीं खड़ी होती है कोई स्कूटर होता है कुछ भी नहीं खड़ा होता है कि everybody सबको अपने तमाम वेहकर घर के अंदर करने होते हैं सलक पर आप कुछ नहीं रख सकते हैं मुमेंट की रिस्रेक्शन हो जाती है तो वह इसी लिए होती है क्योंकि यह सिक्रेटी की विवस्था है और आपका टॉप ग्रेड तो आप यह देखें उसके बावजूद सीकूरडी के ओफीसर्स थे वह देखने भी नहीं जाते हैं यहां पर कुछ महगानी शुरह जाती है कि कहीं कुछ कहीं कुछ है जो पीछे परदे की पीछे जिसकी परदादारी है तो आप दूसरी तरफ लीजे कि जो टाइम स्कॉय का ही जो आपने अरिया देखा कि यो ताम स्कॉर में तर्मान टीव चैनल के स्क्रीन लगें हुए वहां हर तरह के बिग्यापन चल रहे हैं सब चल रहा है लेकिन ट्रंप के हमले की ख़़र वहां दिखाई ही नहीं जा रही है मेडिया पर सननाटला है उस वाक जब यह हमला होच होगा है तो आप जरह कंटनल कीजिये कि यह कैसा महौल है जहां पर एक देश के होने वाले उनमें से एक गोली माली जा रही है उसको हमला हो रहा है और कोई कवरेज नहीं की जा रही है प्रबैबली एक नरेटिव देने की तैयारी हो रही है कि जब तक मोई पीशे से नरेटिव ना जाए इंट्रक्टर्टर्थ आप उस समय पर CNN की न्यूज देखें तो वह बड़ी अजी पिसम की न्यूज आपको मतलब लैंग्वज के लेवल पर आपको हसी आ जाएगी वह हुँ हुँ सरी यह अपने आप में बहुत ही अचंबित कर रहा है कि मतलब वहां पर सामने से हम लोगों को दिख रहा है लेकिन खुद अमेरिकल मीडिया और जिस तरह से चाइम स्कॉयर पर वह महिला बता रहेंगे कि यहां इसने सारे देखिए टीवी हैं इसने सारा यहां लेकिन वह शूटर का वेट कर रहेंगे कि थोड़ा कंफ्यूजर कर रहा है वही हम आप से समझना चाहें जी यास मेर और साथ में ये भी देखिए कि जब उसको स्नाइपर से मन ली ये शूट ही किया और आप किसी कॉस्पेरिसी को जानना चाह रहे है तो एक आप वैसे तो इसकी अपने एक हिस्ट्री है अमेरिकन हिस्ट्री में भी अगर आप देखें तो ये घटनाएं बार-बार गई है आप देखें शूटर को इमिरेडली मार देते हैं अगर आपने शूटर को ही मार दिया अगर आपके पास इतने शाप शूटर थे कि उसको वहां पर यानि जो लड़का मारा गया है अप यह उसकी सीधेस सेप पर गोली लगी है तो आप मुझे ये बताएं इसका मतल नहीं थी कि कि उसकी प्रेंसी थी या नहीं थी उसकी लाइफ को बचाया जा सकता था मगर वह मारते ही उसको इस तरह सैंकि वह बचे ही यानि कि जो बचेगा वह वो नरेटेव होगा जो कंट्री की अस्टिसमेंट दे रही ओगी सिक्यरिटी अगीर्टी अजिस बिए रही तो प्रवैबली डीप स्टेट इसी दर अपरेट करती है कि वो फुद सामने नहीं आएंगे और नर्रेटिव कोई बचेगा ही नहीं जब काउंटर नर्रेटिव नहीं होगा तो सच सामने वही होगा जो एक अकेला आप बता रहे होंगे और वही एक मात सच होगा तो मुझे इस सारे घटना क्रम में बहुत सारे लूफोर नजराते हैं और मुझे नजराता है कि जितना बताया जा रहा है दंसल बात उससे गहरी है बिल्कुल और जिससे आपने यह सब बताया ही है कि सीक्रेट एजनसीद है इनकी और इनकी सेक्रेटी इतनी टॉफ होती है तारी दु के मुल्क के अंदर एक गन कल्चर इस पर भी हम आप से जानना चाहेंगे तर के गन कल्चर काफी पुराना है यहां तक कि मैं डेटा देख रही थी जिसमें अमेरिका में गन कल्चर की बज़ए से पचास साल में 15 लाग मौते लगवग इतनी हो चुकी है और वहां पर हर एक 121 उनके पास गन होती है तो जितनी वहां तादाद है उससे जादा तो उनके पास गन रखी हुई है और 2002 में जब जो बाइडन के द्वारा गन कंट्रोल लाया गया था तो उसको डॉनल्स ट्रंप ने ही उसको अपोस किया था और उन्होंने कहा था कि जो भी कानून का अच जाती है अमेरिका द्वारा तो इनके खुद के मुझे में इस चीज़े हो तो उसे महारत में हम बैट के हम किस तरह से देखी है यासमीं जी दुनिया में हर डेमोकरसी में किसी भी तरह की डेमोकरसी हो डेमोकरसी में एक प्रिंसेपर बड़ा फर्डेमेंटल होता है कि जो वाइलेंस है वो स्टेट का राइड होता है अमेरिका अकेला उसका एक्सेप्शन है यह सर्फ डिफेंस के नावार जो गन कल्चर यहां पर चली है उस पर जब भी किसी ने रोट लगाने गोशिश की तो खुद गन लॉबी इतनी मजबूत है कि वो किसी के उसके सामने कोई ख़ड़ा नहीं हो पाता है और दूसरे एक जो रिवाज है अमेरिका में लॉबीस्ट को हैर करने का और लॉबीस्ट के जरिए फिर आपके जो कॉंग्रिस्मेन होते हैं उनको इंफ्लिएंस करने का जो कि अपने एलेक्शन की फंडिंग के लिए चाज़ा पाट पाट तो अगर इस तरह से एक डिमकरसी काम करती है तो I think there is any reason कि उस jegs TVs पर खाली शर्माया ही डी असकता है at the same time आप यह देखें कि मेजर political parties हैं हमारे वाला हाल नहीं है जहां पर नूमर्स political parties हैं और आपके वोट शेयर करते हैं लेकिन इसके पीछे एक जो फाइदा मुझे लगता है हमारी जैसी democracy में होता है वो यह कि किसी मुल्क में दो ही ideologies हों यह क्या जरूरी है विचारों का सीमित हो लाना यू दो ग्रूपों के अंदर क्या यह अपने आप में किसी democracy को बढ़ावा देता है क्योंकि विचारों के तो कोई सीमा नहीं होती और अगर मेरे एक खास किसम के विचार है तो क्या विचारों की स्वतंतता के तहत मेरा यह अधिकार नहीं है कि मैं उस विचार को फैलाओं समाज में और अपने साथ ज्यादा ज्यादा लोग जुड़ूं क्या political movement उसका तरीका नहीं हो सकती है तो basically मैं एक छोटा minor point है जिसको में make up करना चाहरा हूं वो यह कि the very system जिसमें हम सर्फ अपने करें क्या वो सही मैंने में democracy को reflect करता है क्या वो तमाम democratic व्यूज जो एक समाज के अंदर exist करते हैं उनको कहीं से reflect कर पाता है मुझे उस पर भी शक है मुझे लगता है जैसे उस माइन में में शायद American democracy उस काबिल नहीं है कि जैसे हम अपनी democracy को देखते हैं मैं I actually feel my democracy our democracy much better than that of US वो गनकल चैन्स की अपने बात की वो अपनी जगे मौजूद है और honestly it's it's true यह महीच सर यह जो आपने बात एक comparatively जो आपने यह बात कही है ना तो नात्मक अगर हम इसको देखने तो बहुत ही एक important बात कह दी है क्योंकि यह election का साथ है और हम और मुलकों में जिस तरह से election में देख रहे हैं किस तरह की हिंसा हो रही है किस तरह की मारकाट हो रही है ऐसे में हमारे यहां के election में हमने एक बहुत ही शान्ती देखी और कास करके जब एक propaganda एक narrative तो इस बारे में आप क्या कहेंगे बिल्कुल उतना ही नहीं आप यह देखिए कि अभी हमारे लोग चुनाव पूरे हुए हैं जिसमें एक तरह का मैं नहीं मनता हूँ मुझे लगता है हमारे लोगतंतर की खुशूरती है कि diverse views reflection पा रहा है और यहीं तो चुनाव है चुनाव के तो मैंने ही यही होने चाहिए न कि जितने diverse views हैं उनको आपके चुनाव में reflection मिल पाए और यह हमारे चुनाव में लगातार आ रहा है by vote percentage, by the share of votes जो हर एक पार्टी को मिल रहा है पता लग रहा है कि इन तमाम political parties के अलग-अलग views हैं और वो views इन votes में reflect कर रहा है तो समाज में यह लोग मौजूद है आप भाग नहीं सकते उन विचानाराओं से जो simultaneously एक समाज के अंदर एक्जिस्ट कर रही है और उनको यह हमारा चुनाव reflect कर रहा है दिखा रहा है लेकिन हम थोड़ा सा अगर मैं हमारे भारत की ओपर बात करो और हम अमेरिका की घटना को देखें तो यहां पर भी थोड़ा सा इखतलाफ राय को बहुत ज़्यादा तरजी देना लोग कहीं ना कहीं उसको मान नहीं रहे हैं जो पॉलिटिकल आइडियोलोजी है वो इतनी जादा परसनल चली जा रही है जिसमें एक रैडिकल माइंड सेट लोगों का उभरता है काफी हद तक हम देखते हैं कि यह खिलाफ राय को बिल्टफुल रिस्टेक्ट्फुली डिसाक्र आदी कारों में उनका नाम है और हिंदी की कि एक बहुत नहीं हिसका नाम है ठाएल तो उसको चलाया करते थे उनको प्रग्या को सीमित कर देता है यानि जब भी किसी वाद या इजम के खेल में आप पड़ जाते हैं तो आपकी प्रग्या को, आपकी सोच को, आपकी बैचारिक शम्ताओं को वो सीमित कर देता है, क्यों? क्योंकि फिर आप उस वाद के घेरे में ही आप सोचते हैं, उससे बाहर निकल कर नहीं सोच पाते हैं, मुझे लगता है कि शायद जिस तरफ आप इशारा कर रही हैं, अगर मैं उसको समझने कोश्च करूँ, तो हमारे यहां इस समय जो जरूरत है, वो यह कि हम इस वाद के घेरे से बाहर निकल कर सोच पाएंगे, क् क्वे अगर आप र Astrovaad के भी घेरे में सोचते हैं, तो उसकी परिभाषाएं कहां हैं, You know, कौन है, जो रास्ट्रवाद की परिभाषा बताएगा हमें, कौन है जो इस परिभाषा को तय करेगा कि क्या है रास्ट्रवाद, तुछ को है तिक वैसे ही, या की रास्ट्रहित, रास्ट रहित भी कौन डिफाइन करेगा कहां डिफाइन है कहां लिखें में कि ये रास्ट रहित हैं तो मुश्किल क्या है कि ये वो जलंत सवाल है जो दुर्भाग वस हमारी सिक्षा पद्दती भी अड्रस नहीं कर रही है और मेरे जो जिन चीजों से मुझे डर लगता है ये जो आप बात जिस सवाल को आप उठा रही है मैं बहुत समल समल कर बोल रहे हैं उस बारे में क्योंकि मैं किसी दलाजारी नहीं करना चाहा रहा हूँ लेकिन सच यह है कि हमको सोचना यह होगा कि क्या हम जो कर रहे हैं जिन प्रशनों को उठा रहे हैं या नहीं उठा र बड़ी विश्तरत होती हैं बड़ी विस्तार में होती है और बड़ी इनका दायरा बहुत बड़ा है तो हमको दरसल उस तरफ जाना होगा अगर इन सवालों के जवाब चाहिए जिनको आप तलाश रही है या जिनका जिकराब कर रही है मुझे मैं जानता हूं कि मैं बड़ी बहुत बड़ी बात नहीं बोल रहा हूं लेकिन आप इन बातों को यह उस तरह से देख लीजिए कि कानून की जब हम बात करते हैं और हम यह कहते हैं कि कानून इस वक्तिने कानून तोड़ा है तो उस कानून के तोड़े जाने का जो फैसला है वो वो जड़ी शिरी करती है और आपको जड़ीशरी में जाकर उसे थाबित करना होता है अपने उस पक्ष को जो आरोप आप किसी पर लगाते हैं अगर आप जड़ीशरी में जाने से पहले ही हैसला कर ले और चीजों का पाचा जमिनी तोर पर खुद ही कर ले तो जड़ीशरी की अपनी जड़ीशरी की भूमिका जड़ीशरी को निभाने दी जाए समाज में अगर कहीं डिस्कॉर्ड है तो इस डिस्कॉर्ड को लेकर आप वहां जाएं और उस पर बात करें या इवन समाजे किस तरह पर आप उसमें बैठकर ही अगर आपको बात करनी ह है यह हर बात का दाल जाना जरूरी नहीं हो तो समाज में बैठकर जो एक जो डायलॉग की भावना है जो समभावना है उसके तहत हम अगर आपस में बात करें तो शायद बहुत सारे मसलों के बड़े आराम से निकल सकते हैं मुश्किल यह है कि वहां भी बटवारे हो रहे हैं दोनों ही पक्षों में और मुझे बढ़ा गंभीता से लगता है कि यहां संबादगी बहुत जरूरत है और समाज जो है वो यह नो मैं कई बार सूछता हूं कि कल मैं किसी सज्जन से बात कर रहा था कुल्चरल हिस्टॉरियन है वह और मैं आपको इस प्लाटफॉर्म पर ब होते हुए यहां पहुत हुई है और दरसल हम आज भी उन्हीं फंडामेंटल सवालों से जूज रहे हैं जो आज से सैक्ड़ों साल पहले जूज रहे थे मैं कभी इसके बारे में अगर हल्की फुल्की मैं आपको आफ्लाइन बताऊंगा लेकिन ऑनेसली माइंड बॉगलिंग है अगर हम अपनी कल्चरल हिस्ट्री को जाकर देखें कि हम कहां से चले थे कहां यूनों हिंदी की बहुत पुरानी कविता मुझे यादा रही है शाय हमको लिटली सोचने की जरूरत है इन सवालों को हमें लिटली सोचने की जरूरत है ये वो समय है जहां पर पहरा सरफ सीमा पर नहीं देना है बलके जिस समाज में भी हमें आपस में बैठकर पहरा देने की जरूरत है जागरूक लोगों को इस बाग का पहरा देने की जरूर जागने की जरूरत है इस वक्त और समाज में एक इस जागने की जरूरत है कि हम यह देखें कि हमारे रास्ट और समाज के हित्मे क्या है और क्या जो हम कर रहे हैं वो विस्तरत रूप से हमारे समाज के हित्मे ही है रास्ट के हित्मे ही है लॉंग रन में इस दिया नहीं कि आज से दस साल बाद या पांस साल बाद या हमारी आने वाली पीडियां किया हम पर इस बात के लिए गर्व करेंगी जो हम आज कर रहे हैं उसको लेकर तो यूनो हमें समाज की आवशकता इस समय मुझे महसूस होती है मुझे लगता है कि समाज में इस समय तमाम गोटों को आप समय बैठकर सिर्ज जोड़कर बैठना होगा अगर इस समाज को सब समाज की तरह से आगे बढ़ना है बिल्कुल बहुत अच्छी बात आपने कहीं है और जब दुनि कि इस समय में आपने बहुत बड़ा सवाल बनता है अचा सर फिर से हम अमेरिका के ओपर आते हैं तो यहां डॉनल्ड ट्रम के ओपर ही जो अटैक हुआ है और इसमें इसमें बहुत बात तो पकी है कि जो एक सेंपती बोट होता है उसमें काफी हद तक कह रहे हैं नहीं कि उ कि इसमें बहुत बहुत मुझे बहुत बहुत देखिए एक तो आप समझे इस बात को कि अमेरिका में बाइपार्टीजन इस बात को लेकर सहमती है कि भारत के साथ जो संबंध है वो आगे जाने ही है इसके अलावा मैं जो दूसरी बात करने चाहांगा वो यह कि ट्रम्प जो कुछ कहते हैं उसको आप फेस वेल्यू पर ना ले उसका उसके कहने के पिछे दो रीजन है मैं आपको एक्जांपल देता हूं आपको यादू का पिछली बार ट्रॉप जबाये थे और इसी तरह की डिबेट्स में पाटिसिपेट कर रहे थे उन्हें दो ब प्रेजिडेंट बन चुके थे कि उस समय पर एक बम उन्होंने एक्सपरिमेंट किया था ट्रम्प के जमाने में एक बम डाला गया था अफ़ानिस्तान में जिसका नम था मदर आफ वॉल बंस और उसके बाद उन्हें कहा था कि अफ़ानिस्तान की प्राब्ब्म को सॉल करने में दिक्कत ही कहा एक नुकलियर बम मर दो सारा प्राब्म सॉल एक दिन में सारी प्राब्म खत्म है यह वो इस किसम के भी वयानात हो देते रहें तीसरा फिर आप यह देखिए कि उन्होंने आप याद होगा हिंदुस्तान को यूज करने के बात की थी यह कहकर कि मैं भारत को यूज करूँगा और उसके जरीए अफ़गानिस्तान पाकिस्तान को तमाम को कंट्रोल करूँगा आप यह देखेंगे ऐसा कुछ नहीं हुआ हाँ एक भूमिका जो उन्होंने बहुत इमरान खान को के साथ में उनकी नगोशेशन सुई थी बाजवा गय थे वहाँ पर और वो कश्मीर वाले मुद्देव की जो कुछ गटना करूँगा वो आपने देखा तो वो एक ट्रम्प के ट्रेनियोर में जो एक सकानात्मक हमको बात मिली थी वो यह थी उसके अलावा us ह आप यह देखे हैं कि वह हमारे ट्रेड को लेकर रहते हैं हो हमारे इमिगडियाशन को लेकर बात करते रहते हैं जो भारती ये companyya अमेरिका में करें करूं कर रही हैं उनको लेकर वो negative attitude दिखाते रहे हैं तो ये कुछ lane कुछ dain जैसी चीजें है ये बड़ा प्लस माइनस का combination है जो Trump के साथ आता है आप point blank से कुछ लिकर नहीं चाहते हैं मान यह सकते हैं हम कि Trump के ट्रॉम्प में भी ultimately होता वही है जो Pentagon चाहता है क्योंकि जब वो seat पर बैठ जाता है आदमी तो जो controlling nut bolts है सारे के सारे उस seat के वो Pentagon के पास होते हैं और ultimately वो इनको उस राह पर ठोक पीट के समझा भुजा के जैसे भी ले जाना होता है वो ले जाते हैं वो करवाने के लिए दरसल जो अमेरिका की पालिसी होती है तो लिटर इट सब्सक्राइब चलता है बट बियॉंड बैक मुझे लगता है कि एक एक बैलेंस जरूर बना रहेगा भारत के साथ जो संबद है अमेरिका के उनके गहरे होने के अलावा अमेरिका के पास कोई चारा है नहीं मैं इस बात को लेकर आई में साउंड लिटल और कॉन्फिडेंट लेकिन मैं बताओं कि तमाम बातों के बावजूद जो आपको नजर आती है सरफिस पर पानून वाला मामला है खालिस्तान वाला मामला है इस तरह के तमाम मजले हैं लेकिन मैं सीरिसली आपको बताऊं कि अगर आप किसी भी अमेरिकन पॉलिसी वाले से आप बात करेंगे तो डीप विदिन आप पाएंगे कि इन तमाम मुद्धों के बावजूद हुए चाहते हैं कि इनको साइट ट्रा किया जाए बंद कमरों में बात की जाए और जो मूल फंडामेंटल जो रिलेशन्शिप है उसको मजबूत किया जाए क्योंकि आज की तारीख में रशिया को लेकर भी जितना भी हलागुला मचा है आप यह देखिए बहुत पासिबल है कि पूतिन जो है पसंदीदे करेक्टर है ट्रम्प के तो आप यह देखिए कि बहुत पासिबल है कि चीजे महाँ पर सुधरे युक्राइन वाला मसला अगर अमेरिकन फंडिंग बंद होती है और ट्रम्प आते हैं तो आप यह मान कर चलिए कि हो सकता है कि बाइदे स्टार्ट आप नेक्स्ट यह वार बंद होने की हालत में आ जाए क्योंकि बिना अमेरिकी मदद के तो युक्राइन लड़ाई लेना नहीं सखता है तीसरी बात मैं आपको यह विवाता हूं कि आप यह देखें अगरी जो जो कुछ जो अमेरिकन में अभी यात्रा हुई है इनकी हमारे मोदी जी जो रशिया गए थे यह और वहां से फिर ऑस्ट्रिया गए थे अगर आप दोनों जगह देखिए तो हमारे हां तो नहीं कुछ मेडिया में इस तरह की पाकिसानी में भी यह कहा गया कि देखिए उनको कुछ नहीं कए मतब्ली मोदी जी ने कुछ नहीं का जो की पूरी तरह जूट है अगर वो conversation जो one-to-one हुई थी पूतिन के घर पर मोदी जी की जो मलकात थी वो live telecast हुई थी आप उसको सुन लीजिए तो रफली 17 मिनिट में उस conversation के 17 मिनिट में मोदी जी साफ-साफ पूतिन को कहते हैं कि इस तरह के हमले इस तरह की जंगे मैं आपको एक दोस्त के तोर पर प भक्छे मरते हैं तो दिल तूटते हैं दिल हर्दय विदारक-सीन होते हैं इस वह अपर देसे ही वो आस्ट्रिया में लेंड़ाः हुए हैं तो और उस्ट्रिया ने उनसे आकर यह बात पर बहुत कि भारत एक लीडिंग रोल प्ले करें उक्राइन की लडाई बंद करने मे आस्ट्रिया यहां पर जो रेप्रेजेंटेशन कर रहा है वो यौरप की तरफ से बोला है तो वो यौरोपियन मुल्क जो कि उस रुशियन ओयल के बल पर सरदियां काटी है उन्होंने जिसे भारत ने इंप्रोर्ट किया था रिफाइन करके अमेरिका और यौरप को सप्लाई किया था आप ज़रा सोचिए क्या कोई माईकाला दुनिया में भारत को यह कहने की हिम्मत कर पाता है या कर पाएगा कि भारत रूस से तेल न ले यह सर्फ प्लिटकल लिटारिक है जब लोग यह कहते हैं कि भारत ने रूस की मदद की है इस युद्ध में तेल खरीद कर जी नहीं भारत ने मदद की है यौरप की भारत ने मदद की है अमेरिका की उन सर्दियों को पिछली सर्दियों को काट नहीं पाता है और अब भारत ने वह तेल सप्लाई ने किया होता और जो उनका सबसे करीबी इत्तादी था यानि अमरीका उसने जब वो Nord Stream pipeline तोड़ी थी, आप तो जग जाहर है, सबको मालू है किसने तोड़ी थी, उसके बाद में जो energy की supply हुई है, तो बोथ Scandinavian countries ने जो gas supply की है वहाँ पे, या अमेरिका ने supply की है, आप देखी, वो चार गुला दामों पी की है या रपको, तो उन्ह आइसिस का जिसको उन्हों खुद create है, और ये इसकी पीछे पूरी इस्टरी है, you know, चाहे वो आप लीबिया को ले लीजिए, एराक को ले लीजिए, जहां invasions हुए, आप ये देखे, आज एराक के जिन कुलों पर अमेरिका का कबजा है, उनसे किस रेट पर तेल अमेरिका ये है कि वो कोई भी जंग, कोई भी जहां पर democracy और freedom के नाम पर जहां भी लाई लेकर जाते हैं, दरसल उसको खतम कभी नहीं कर पाते हैं, जिस purpose के लिए हो जाते हैं, वो purpose कभी पूरा नहीं होता है, ये Middle East का गवा है, अफगानिस्तान इसका गवा है, आप देखिए, दु में ही बात करता रहता है, that's the reason. इन तमाम organization की establishment year for week बहुत घुमा फिरा कर इस तरह से दिखाने की कोशिच करते हैं, कि ये चाइना से influence होके भारत ने ये चीदे शुरू की है, जबकि इसकी सचाई कुछ और होती है, तो इनके इनके justification पे हमारी भारती ये जनता बड़ा मोहित होती है, तो यहां पर ये unfortunately हमे एक comment किया भारत के ऊपर, बिंस्टेक का जो हमारा फार्न मिनिस्टर्स का retreat हुआ था हमारे देश में, जिसमें जो पहले वाले सार कंट्री से उसके अलवा हमने जो add किया हुआ है मैमार और थाइलेंड को, उन सब का यहां पर समिना एक retreat किया गया था फार्न मिनिस्टर्स का तो और आपने देखा उसके अंदर कितना अचाहित निकल कर आया कि हम FTA करने की बात कर रहे हैं उन तमाम बिंस्टेक के मिलकों के साथ में, यानि कि तमाम South Asia के साथ में अगर भारत का FTA होते है तो जब सूचिए कि पुझा का पूरा खिता है वो एक साथ कर रहा होगा, प् अब उन्होंने इस बिंस्टेक पर कमेंट करने शिरू को रहा है है, यह भारत ने चीन की देखा देखी किया है क्योंकि चीन ने NATO, Warsaw जैसे प्रकस प्रइज से उसमें उन्होंने इंस्टिशनाइज सीजिए हैं करना शुरू किया, उन्होंने bricks बनाया, उन्होंने SCO बनाया इस तरह जोने बात की, तो मैंने उस चीज को chronological order में देखने कोशिश की और पता क्या लगा, कि साब भारत उनकी नकल करके बनाया है, तो जिब मैंने उसको chronological order में रखने कोशिश की, तो देखा ये, कि बिंस्टक बनिया था 1997 में, 17 जून 1997, जी, उसके बाद में SEO आया है, I think 2001 में, और ये जो, वो बना, आप देखिए 2009 में, अब आप सर जुनते रहें, कि भाई, इसमें कौन, किसको copy कर रहा है, चाइना भारत कर रहा है, या भारत चाइना हों copy कर रहा है, मतलब वो इस तरह का जूट पहलाते हैं, और इतना महीन जूट बोलते हैं, इतना convincingly बोलते ह हैं, कि आपको लिए जिससे बड़ा, तो विचारक दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ, जिस तरह के data और facts लगते हैं, और हमारी भारती जनता उनको बहुत appreciate करती है, लेकिन उनको मालूम है, कि अब ये जनता इसनी मुहित हो चुकी है, कि कोई भी जाकर in facts and figure को check नहीं है, जो वहाँ पर comment में भी लोग लिखते हैं, मुझे भी आकर सीदे लिखते हैं, कि देखे उसमें ऐसा किया, उसमें ऐसा किया, अभी ही एक और वहाँ की पत्रकार है, उनके बारे में भी कुछ लोगों ने लिखा, कि आपके यहां तो मुहरम चल रहे हैं, तो यह मैं इसम क्या बोल सकती हूँ, कि यह इस चीले आप लोगों को अट्रेक्ट कर रहे हैं, आप देख रहे हैं, दूसरी बात यह है, कि अमेरिका में हुए इस हमले का पूरा विशलेशन, डॉनल्स रंस ओपर हमला कैसे हुआ, इसमें किसकी साधिश है, यह सब कैसे, तो इसका विशले कि कमर्शीमा सहाब जैसे लोगों से सुनते हैं, जो कि बहुत अच्छे थे ब्रेन बॉश्च करना एक जान तुके हैं, कि भारती जन्सा को कैसे मोहित करना है, तो यहां पर हमारे दोगों को खुद थोड़ा सोचना पड़ेगा, मैं अकसर इस बात करती हूँ, जिसके होना चाहिए, भारत जैसे एक विशाल देश के साथ, खैर आपने यहां रश्या की बात की है, और खैर हमने यह एक बहुत ही सिंस्टन का विश्या चोड़ दिया, हमारे दर्शक कुछ कुछ बेसाइट करेंगे, लेकिन हम थोड़ा फिर से वापस आ जाते हैं, अमेरिका के जिकरे छेड़ा, भारत के साथ, रश्या के तालुकात, अमेरिका के साथ, रश्या के तालुकात, अमेरिका का रश्या का जो टाकरा है, और यह बहुत आपने कहा कि जहां पर अमेरिकां इंटर्फेरंस हो जाता है, वहां जंग ये कभी खत भी नहीं होती है, वहां के अब जो ये आपने चीजे बुड फ्रम्ट के ओपर जिसमें का भी आपने कहा कि बहुत सारी रिखोलेंगी तो इस पर भी हम देखते हैं कि रश्या कहता है कि जो अमेरिका की democracy है American democracy is in decline और वो इसका सारा दारुमदार जो है वो कहते है जो बाइडन के ओपर तो इसे इसे आप कितना सहमत है Russia के इस statement से और आप इसे कितना सही मानते हैं कि जो कह रहा है वो वाकर में ठीक है American democracy is it in decline mode बिल्कुट ठीक है उस तरह से भी क्योंकि जिस तरह से ट्रंप को पहले उनको impeach करने कोशिश की गई जेल डा गया अरेस्ट किया गया जितना ही तामशा किया गया सरफ इस लिए कि कि किसी भी तरह से उनको election में लडने से रोका जा सके good of American judiciary कि उसके बावजूद वो election लड़ रहे हैं कोई चीजे वो थाबित नहीं कर पाए लेकिन इससे कम से कम बाइडन administration की जो नियत थी वो साफ हो रही है मैं यह नहीं जानता हूं कि इस बात को हम सरफ बाइडन administration की ही नियत देखें क्योंकि अगर आप उन लोगों की Republican Party की सबसे आने वाली अवाजों को सुने तो आप पाएंगे कि उनका यह कहना है कि पिछले दस सालों से लगतार Obama ही राज कर रहे हैं इस सरकार को भी background से बाराक Obama ही चला रहे हैं और तमाम फैसले जो हैं वो हैं वो उनी की सूच बूस से हो रहे हैं क्योंकि इनको तो कुछ होश चीए ने रहता है अचार इस बात को मुसीबत ये है कि इसके थबूत में बाइडिकल रिकॉर्ड बहार आया है जिससे पता लगता है वो डिमेंशिया की दवाई खाते हैं तो इस तरह की चीज़ें बहुत सारी सामझे आई हैं जिससे इस समय एक बड़ी आवाज ही ओठ र हट जाना चाहिए इस election की दौर से especially अब जबके Trump के उपर जो अटाइक हुआ है उसके बाद ये दबाव मुझे लगता है कि आने वाले दियों में आप देखेंगे बहुत बढ़ेगा हटेंगे नहीं हटेंगे मैं नहीं जानता हूँ लेकिन मुझे कोई हैरानी नहीं होगी अगर बाइडन इस दौर से कहीं पीछे हट जाए क्योंकि कमसे कम बीस कॉंग्रसमेन उनकी अपनी पार्टी के समय बाहर आकर ये बात कह चुके हैं कि इनको हट जाना चाहिए तो खेर ये एक अलग बात है लेकिन जो की कवाली देता है आप जड़ा सोचिए दुनिया अमेरिकन डेमोकरसी की बात करती है और खुद अमेरिका आज की तारी में अगर आप आदो पिछले दिन उनकी स्पोक्सपरसन ने वाइट हाउस के कहा था कि इंडिया इस दा मदर अफ डेमोकरसी अब अमेरिका में भी ये रियलाइजेशन जा रहा है कि कि जो हिंडुस्तार है दसल डेमोकरसी वाइजिस्ट कर रही है जहां तमाम विचारों की विभिनताएं तमाम तरह के लोग जहां कोई किसी को ब्लाक डाइज मेटर का मुकदमा नहीं चलाना पड़ता यहां पर किसी को ऐसी मुहिम नहीं चलानी पड़ती और इसके बावजूद आप ये देखिए कि चाहे वो रेशियल हेटेड के क्राइम हो वो सब के सब इस समय अमेरिका में हो रहे हैं तो societal disturbances वो सारी की सारी अमेरिका में पूर नजर आ रही है तो ये देखने का मुद्दा होगा लेकिन मुझे लगता है कि पूतिन साहब की इस स्टेटम में दम है और वो आवाज उनकी अकेली नहीं है मुझे लगता है ये आवाज इस आवाज का realization जो है वो दुनिया में बहुत दूर दूर तक गया हुआ है बिल्कुल बहुत बहुत सही बात आपने कही यहाँ पर और जो अमेरिका की democracy के उपर इस वक्त जो खत्रे की अलामत की बात हो रही है बहुत तादा इस पर discussion भी हो रहा है व्लादमिर पुतिन ने तो खुलकर ही इस बात को कह दिया है तो मैं देख रही थी The Economist का एक फेमस democracy index होता है जिसमें democracy को rank किया जाता है और उसमें number one पे अगर हम देखे तो वहाँ Norway on New Zealand जैसे मुल्क है और United States का हम देखे तो वह 29 पे इन number पर आता है और यहां हमारे भारत का भी मैं बताओ तो कि हम democratic branch में index में हम 41 पर है America का इस तरह से democracy के ओपर जो लगतार सवाल हो रही है और जो एक decline mode में बात हो रही है तो यह दुनिया के लिए आप कितने बड़े खत्रे की अलामत देख रहे हैं बस लिए all together मैं आप से तोड़ा जानना चाहरे हूं कि यह कितना ठीक है कितना गलत होगा दुनिया के लिए क्योंकि यह एक बहुत influential country है बहुत superpower country है और जब कुछ भी कि आने वाले सालों में आप देखेंगे जैसे अगर यह फैसला होता है कि ट्रंप आते हैं तो एक बड़ा बदलाव जो आएगा वो यह कि कम से कम जो दुनिया में लडाईया है जो महौल लडाई का बना हुआ है अर तरफ बहुतों खत्म होगा और that itself जो है वो करेक्शन का बहुत बड़ा रास्ता खोलेगी दुनिया में कि हम अपने पॉलिसी करेक्शन उस तरह से कर पाएं अगर युक्राइन की बार खत्म होती है गाजा में कुछ डवल्पेंट इस तरह की होती है कि वहाँ पर अब चीजें वहाँ भी खत्म होने की तरफ जा रही है तो आपको याद होगा कि पिछली बार मैं जब ट्रम्प की बात कर रहा था तो अब को बताना भूल गया कि यह एक और बड़ा कॉंटिबिशन था ट्रम्प का नहीं हुआ होता जो हमस वाला जो अटाक हुआ था तो आप यह देखिए कि अब तक शहाद साओधी और भी इजरायव को रिक्रिमाइज कर चुका होता और चीजने कहीं कहीं जा रही होती है मुझे अभी तक याद है एक इंटर्व्यू जो मेरे से साथ फॉक्स पर हुआ था इनका माउंट बिन सल्मान का और जिसमें उन्होंने यह साथ अक्टबर से पहले की बात है मेरे खाल से कुछ 15 दिन पहले की बात है जिसमें वो कहते हैं उन्हों से कुछ अधायं करें कि आपका क्या खयाल है कि इसराइल के सम्मंद कैसे है तो उन्होंने का कि हम हर गुजरते दिन के साथ में इसराइल के नजदीक जा रहे हैं यह उनका कहना था और मुझे लगता है कि शायद यही उनका वक्तव है था जिसको इरान जैसे मलकों ने बड़ी गंभीता से लिया और साथ अक्तवर की तहियानिया शुरू ही एक दम कि यह क्या होने जा रहा है मगर अगर ट्रंप आते हैं तो शायद वह महाल एक बार फिर से वाफस लोटे इसराइल को भी कुछ किसी हद तक समझाया जाए इस बात के लिए हाला कि उनके समझने के हाला तो नहीं दर आ नहीं रहें लेकिन कम से कम जो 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 उपद्रव हो रहा है गाजा में और यह अगर दोनों ही तरफ आप यह देखिए दोनों ही तरफ अगर यह आर्थिक और हथियारों की मदद बंद होगी तो जाहर है दोनी तरफ के रीजन जो है वो खतम होते जाएंगे डाट इससल्फ विल वेरी पॉजिटिव डवलप्मेंट टू डमकरसी के साथ-साथ मुझा है दुनिया में पीस की तरफ भी एक बड़ा कदम होगा अबरहम अपॉर्ट के बजिस जो आपने बा करते हैं तो इनका बहुत है और दुनिया को मुटासिर करता है चाहें इनके इंको इंके अलेक्षन हो चाहें इनके मार्किट हो अ पुरी दुनिया को इससे फरतब पडता है और भारत को इसका नजर गनाई रखती होती है तो इस only canadar हम चूर पूरी बारशीत की I hope कि हमारे क्यारी वीडियो को दूर तक शेयर करेंगे जो कि वो करना भूल जाते हैं लेकि मैं फिर भी उम्मीद करती हूं और फैक्यों सो मच बहें तर आपने अपना वक्त दिया तुबारा आपको जहमत देंगे और फिर किती और टॉपिक पर आपके पास जरूर बात करेंगे बहुत क्पास जरी को जरो आपको जरा आपको जरूर prayer तूर इनपर निया घर ट 정도로नोल जरो भासो करेंगे जरूर सक्ष貂णज हूं का जरू क 對不對 आपको जरूरлом आपको D很क्या है क्या जरूरि में बहुता है